Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम nursing care plan देखने वाले हैं Meningitis टॉपिक पे, और आपका सब्जेक्ट जो है वो चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग का रहने वाला है। आप meningitis topic medical surgical nursing के सब्जेक्ट में भी बना सकते हो, और चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग का, पीडियाट्रिक का एनसीपी तो हमारे पास अवेलेबल है ही, तो इसकी मदद से आप बना सकते हो। ये है इसका फ्रंट पेज, सॉरी ये है इसके स्टार्टिंग कैसे करेंगे, हिस्ट्री लेंगे, जो चाइल्ड है उसकी हम हिस्ट्री लेंगे, जो हमारा पेशेंट है उसका आपको नेम एज लिखना है, तो टू मंथ का है, सेक्स बताएंगे, और वार्ड कौन सा है उनका, पीडियाट्रिक वार्ड है, address, mother name, father, diagnosis meningitis, chief complaints बतानी है। तो Meningitis की प्रॉब्लम में फीवर आता है इन्फेक्शन की वजह से, तो वो कितने दिनों से आ रहा है वो भी आप इसमें बताओगे, मेंशन करना है। फोर डेज से है, ड्राउजीनेस है, और जिसकी आई स्वेलिंग भी है, तो कब से है और क्या दिक्कतें हैं बच्चों, बच्चे को, क्राइंग कर रहा है बेबी, वो भी आपको लिख लेना है। प्रेजेंट इलनेस बतानी है, प्रेजेंट इलनेस के अंदर कहाँ पर जो चाइल्ड है उसे एडमिट किया गया है, वो हॉस्पिटल का नेम आपको बताना है, कैसी उसकी कंडीशन है, कौन से डॉक्टर उसको देख रहे हैं, क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स हैं, क्या कंप्लेंट्स हैं, वो चीज़ें हम इसमें मेंशन करते हैं प्रेजेंट हिस्ट्री में। बाकी पास्ट मेडिकल और पास्ट सर्जिकल हिस्ट्री भी आपको बतानी है, अगर कोई भी हिस्ट्री रही है चाइल्ड की तो लिख लेनी है। वैसे वो टू मंथ का ही है बेबी, तो इतना कोई पास्ट में कोई प्रॉब्लम उसको क्या होगी, तो not significant इसमें बता दिया गया है। अभी नेक्स्ट पेज पे हम चलते हैं। ये आपका नेक्स्ट पेज है जिसमें कि हमने बर्थ हिस्ट्री बतानी है बच्चे की, antenatal, intranatal, postnatal history क्या क्या रही है, वैक्सीनेशन कैसे हुई है उसकी, क्या क्या एंटीनेटल में मदर ने टैबलेट्स जो होती है मेडिसिन क्या उनकी केयर रही है, वो सब मेंशन करना है इंट्रानेटल। और उसके बाद पर्सनल हिस्ट्री आ जाती है, ठीक है। और डाइटरी हैबिट्स बता देनी है, फैमिली कैसी डाइट ले रहे हैं, बच्चे को कैसे कैसे फीडिंग प्रोवाइड करते हैं। इम्यूनाइजेशन में जो जो उनको वैक्सीनेशन लग चुकी है चाइल्ड को, वो आप लोग लिखोगे। उसके बाद फिर इंट्रानेटल हिस्ट्री आ गई आपकी, पोस्ट नेटल आ गई, ठीक है। पोस्ट नेटल यानी कि जब बर्थ हो जाता उसके बाद की। और इंट्रानेटल में आप बता सकते हो कि किस टाइप से उनकी डिलीवरी हुई है, सिजेरियन हुआ है या फिर नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरी है। इंट्रानेटल डिलीवरी ड्यूरिंग डिलीवरी को हम कहेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं, ये आपने देख लिया। नेक्स्ट पेज जो है हमारा वो है फैमिली ट्री आपको बनाना है और कीज़ बनानी है, और पेशेंट को रिप्रेजेंट भी कर देना है कि कौन सी की आपका पेशेंट को बता रही है, चाइल्ड पेशेंट आपका मेंशन करना है। उसके बाद डेवलपमेंटल हिस्ट्री आप लोग लिखते हो कि बुक में क्या फाइंड आउट हुआ आपको, या फिर पेशेंट में क्या आपने देखा और बुक में क्या लिखा हुआ है, ये आपका आ जाएगा डेवलपमेंटल हिस्ट्री में। तो बुक एक तरफ आपने बुक की डेवलपमेंटल हिस्ट्री लिख लेनी है, उतने एज के बच्चे में क्या-क्या डेवलपमेंट होनी चाहिए और क्या-क्या आपके पेशेंट में आपने देखी वो आपको लिख लेना है। जैसे कि माइलस्टोन भी इसमें बताया गया है, और बाकी रिफ्लेक्सेस में आएंगे क्योंकि जो चाइल्ड है वो टू मंथ्स का ही है, बेबी छोटा है। बाकी हेड सरकमफेरेंस आप नोट करके लिख सकते हो कि आपने कितना फाइंड आउट किया और बुक में क्या है, नॉर्मल क्या होना चाहिए, चेस्ट सर्कमफ्रेंस, पल्स क्या है बच्चे की, रेस्पिरेशन, बीपी, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, और हाइट, लेंथ वगैरह, लेंथ, वेट, सब कुछ। उसके बाद नेक्स्ट आपका फिजिकल एग्जामिनेशन हम बच्चे का करेंगे। इसमें जो हमारा चाइल्ड है, पेशेंट है, तो फ्लूइड में सबसे पहले लिख लिया कि बॉडी फ्लूइड जो है वो प्रेजेंट है, वो है उनकी बॉडी में, डल एक्टिविटी है, और मेंटल कंडीशन जो है वो पेशेंट जो है हमारा कॉन्शियस है। नेक्स्ट है हेड, तो हेड के आप चेक करके लिखोगे सरकमफेरेंस जो है, आइज़ के बारे में आपको लिखना है पूरा चेकअप करके उसका, नोज़, माउथ, ईयर, फिर नेक आ गया, अब्डोमेन का साइज़ आपने गर्थ चेक कर लेना है मेजरिंग टेप से, एक्सट्रीमिटीज़, ठीक है। तो ज़्यादा कुछ नहीं है, शॉर्ट में ही है सब कुछ, बनाने के लिए आसान भी है आपको। लैब इन्वेस्टिगेशन Meningitis के पेशेंट में जो जो चाइल्ड में हुई है वो आपको लिख लेनी है, जो भी रिमार्क्स, जो भी वैल्यू आपको मिलती है लास्ट में उसका इंक्रीज डिक्रीज नॉर्मल करके आप लोग लिखोगे। फिर मेडिकेशन जैसे कि मोनोसेफ है, अमीकासिन है, सिरप पीसीएम उसको चली हुई है। मोनोसेफ और अमीकासिन आप जानते हो एंटीबायोटिक होती हैं। डोज रूट आपको लिख लेना है कैसे दी जा रही है, वो आईएम है, आईवी है, सबकुटेनियस है, तो ये ज़्यादातर आईवी दी जाती है एनएस में डिज़ोल्व करके। और टाइमिंग आपको लिख लेना है, फ्रिक्वेंसी भी लिख सकते हो। साथ में जो सिरप पीसीएम है वो दो एम एल दी जा रही है बच्चे को, टीडीएस दे रहे हैं, ठीक है, ओरली। तो पीसीएम जो होता है आप जानते ही हो, एसिटामिनोफेन, ये एक एंटीपायरेटिक ड्रग है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे नर्सिंग डायग्नोसिस आपको लिख लेने हैं। तो इसमें फर्स्ट है इंक्रीज इंट्राक्रेनियल प्रेशर का डायग्नोस है, इम्पेयर्ड न्यूट्रिशन का है, और लास्ट में नॉलेज डेफिसिट, ये भी आप बना सकते हो। एंग्जाइटी लिख सकते हो, पेरेंटल एंग्जाइटीज में लिख सकते हो एक डायग्नोस आप, related to disease condition of the child, ठीक है। अब इसको वन बाय वन करके एक्सप्लेन कर लेंगे। तो ये हमने इसको पहले डायग्नोस एक्सप्लेन किया है, सॉरी पहला दिखा देती हूँ मैं क्या है, ये है फर्स्ट। तो फर्स्ट डायग्नोस हमने बना लिया इंक्रीज इंट्राक्रेनियल प्रेशर का, उसका गोल बना दिया कि मेंटेन करना है आईसीपी को, प्लानिंग, इंटरवेंशन, then rational, जो भी प्लान है उसका रैशनल, और लास्ट में इवेलुएशन, जो कि होता है कि इसमें क्या है कि आईसीपी जो है पेशेंट का इंक्रीज इंट्राक्रेनियल प्रेशर जो हो गया था वो अब मेंटेन आपको लिख लेना है, वो ठीक हो चुका है, डिक्रीज हो चुका है। फिर न्यूट्रिशन स्टेटस जो इम्पेयर्ड हो चुका था ड्यू टू वॉमिटिंग या रिलेटेड टू वॉमिटिंग, वो हमको क्या करना है, मेंटेन करना है। चाइल्ड का न्यूट्रिशन स्टेटस मेंटेन करना है, कैसे मेंटेन करेंगे वो आपका प्लान रहेगा। असेसमेंट होगा इसमें, मेजरिंग वेट के बारे में, फ्लूइड देने के बारे में आपको लिखना है, ठीक है। और बाकी जो फीडिंग होती है वो प्रॉपरली उसको टू आवरली देना है, जैसे जैसे देना चाहिए वो आप लोग जानते ही हो कि ब्रेस्ट फीड कराना चाहिए बेबी को, तो वो अ, <clears throat> उस तरह से उसमें देना चाहिए। फिर इम्प्लीमेंट करेंगे वही चीज़ हम और रैशनल लिखोगे अपने प्लान का आप, और लास्ट में maintain nutritional pattern of the child up to some extent, इस तरह से आप इसका इवेल्युएशन लिख सकते हो। फिर एक इसका डायग्नोस आप नॉलेज डेफिसिट का लिख लो, ये मैंने काफ़ी सारी वीडियोज़ में ऑलरेडी मैं काफ़ी बार एक्सप्लेन कर ही चुकी हूँ। ये सबसे इजी डायग्नोस होता है वैसे तो नॉलेज डेफिसिट का। इसमें क्या होता है कि जो चाइल्ड है उसके पेरेंट्स में होगा ये प्रॉब्लम नॉलेज डेफिसिट की, related to disease condition, related to treatment process, related to procedure. तो सब कुछ क्या करेंगे हम इसमें, सबसे पहली जो चीज़ रहेगी वो सारे उनके डाउट्स जो होते हैं वो क्लियर करने हैं। कोई भी उनको फॉल्स रीअश्योरेंस तो देना ही नहीं है, सब कुछ क्लियर कर देना है। कुछ प्रॉब्लम भी है वो भी उनको बताना है, कुछ कॉम्प्लिकेशन भी है वो भी बताना है, किसी प्रोसीजर का किसी ड्रग का साइड इफ़ेक्ट है, वो सारी चीज़ें उनको क्लियर करते रहना है। बाकी लास्ट में जो इवेल्युएशन है वो लोग वो आप लिखोगे, मैं आपको अच्छे से यहाँ से दिखा देती हूँ। ये आपका सबसे पहले जो देख रहे हो वो है आपका डायग्नोसिस, गोल, then ये प्लानिंग है, प्लानिंग के बाद आपका इम्प्लीमेंटेशन है और रैशनल है नेक्स्ट, और लास्ट में है इवेल्युएशन। तो ये हो गया। लास्ट में ये देखिए हेल्थ एजुकेशन भी लिखी गई है, तो हेल्थ एजुकेशन तो आप अपने आप भी बना सकते हो थोड़ा थोड़ा। हेल्थ एजुकेशन ज़्यादा मुश्किल नहीं होती बनाना। इसमें क्या होता है, पेशेंट के बारे में, पेशेंट की कंडीशन के बारे में एजुकेट करना है पेरेंट्स को कि कम्युनिकेबल डिजीज़ क्या होती है, जो चाइल्ड को Meningitis की प्रॉब्लम है उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है, और ये एक इन्फेक्शियस डिजीज़ है, कम्युनिकेबल भी है, तो इस बारे में बताना है। पर्सनल हाइजीन के बारे में आप बता सकते हो, चाइल्ड की प्रॉपर केयर कैसे कैसे करनी है उस बारे में आप गाइड कर सकते हो उनको। बाकी इम्यूनाइजेशन के बारे में बता सकते हो, क्योंकि चाइल्ड में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी रहती हैं हेल्थ एजुकेशन के अंडर, वो चीज़ आप इसमें ऐड कर सकते हो। बाकी एक्स्ट्रा लिखने की ज़रूरत नहीं है, थोड़े बहुत पॉइंट ही आप लिख लेते हो तो ठीक है। अच्छा, बिब्लियोग्राफी ये रिम्पल शर्मा की बुक होती है जो, उससे ये बनाया गया है, पेज नंबर भी मेंशन है, तो आपके पास बुक है तो आप डायरेक्टली बुक से भी अपना एनसीपी बना सकते हो। तो फ्रेंड्स thank you.